तो स्टुडेंट्स वेलकम बैक आज दे आपना लेक्चर है ओ है पीटेट पेपर फस्ट एंड सेकिंड दे लाई ते नाल दी नाल इट्टी दा जेड़ा सेकिंड पेपर आनवाला है उन्दे लाई और कुछ विद आरती एक गल दे विच्छ समंझे से चने की अगला पेपर आउगा के नहीं हले आऊगा तो स्टुडेंट्स तो अगले में हिंने से सेकिंड पेपर हो कि टर द स्टुडेंट्व पर सकिंड यडाक पर स्टुडेंट्स ब्यूहीं प्रेपरिसी newest ुल्डी पर यू कि इक गल होर में तन्युते डवांस है चाहते हैं कुछ बच्चे सोच रहें ने वार-वार मैसेज आ रहें कि सर एन तुसी एन अस्ते लाक्टर कुछ आज रखें ने जी हां बिल्कुल पर्स लेक्टर आज दा लेक्टर रहें बिल्कुल अपना आवी है ठीक है जी यह जस्त लेगे आएं ताकि तानु आइडिया होजे कि यह होजे लेक्टर रखने ने ठीक है जी ताव वैसे आपने जी फीस हो है 1500 ठीक है जी कमंत दी फीस हागी है 1500 रुपेज जिन दे वेच आपने को मैथ ते साइंस दे लेक्टर लगेंगे तो लेट स्टार्ट दा वी है जेरी बुक है और किने पार्ट है विर जिक्स से कंड़ पार्ट है जी विग्यां ठीक है यह अपने कीने तेने डिफरेंट बुक्स दे पार्ट हुंदे हम आज जड़ आपना पार्ट शुरू हो रहे हो रहे है फॉस्ट पार्ट दैट इस फिजिक्स ते उन्दे विचाज़ दे टोपिक हो हो है अपने कॉल कंसेप्ट ओफ रेस्ट एंड मोश सकता है ठीक है जी तो स्टुरेंट्स आपने को हम है की पहलेच जान दिये पर स्क्रीन ते उत्ते इमेज़ आ रहे हैं एक आरी इमेज ओन दे लेफ्ट हैंड साइट एक आरी इमेज ओन दा राइट हैंड साइट सो तुसी एंदे एक अब्सरवेशन वेखनी है की एंज अं इस एक एंड दे साइट आट आड राइट एंड साइड है की एंड साले की ओन दे डॉट एंड हूरी तो सुट्या खीट टी अपने आपने इस तो आइडिया हो जाएगा की रेस्ट की नंदेत की वट्ट इस मोशन लेट is rest मलब रुक्या होया so an object is set to be at rest if it does not change its position with respect to its surrounding with time मतलब जे कोई object अपने आजसे पास से दिवस्कों आदे with respect to रुक्या रहनदा है हिलदा नहीं बिल्कुल भी तो अनु आपका आँगे ए रेस्ट पे है for example जिनने आपने आजसे पास से कोई no living objects ने for example पंखा हो मेज हो गया यह सब किने रुके हो यह अपने आप जो तक आपको आनना थे outside तो कोई effort नहीं लगांदे नहीं लगे ता यह अनने एक्जांपल आजनगे आपने को अपने को अपने को लांदा है what is motion so an object is set to be in motion if its position change with respect to its surrounding and time मतलब जे किसी object की है आप दी लोकेशन हो हिल्दा रहनदा है कि क्या जी आप से पास दी environment दे according हो की करदा हिल्दा रहनदा तो नों की कहांगे it is in the motion next चीज आपने को लांदी है physical quantities देखो बच्चों की यह physical quantities अ मतलब की होंदा है देखो आपक किसी भी चीज नों निकालना होएं पामें किस चीज दी length करनी है height करनी है सब कुछ एक हीन फीजिक से जैना आपका कहा देने आप quantities of two types now physical quantities are of two types first हुंदी आपने को स्केलर क्वांटी होंदी स्केलर क्वांटी स्केलर क्वांटी सिर्फ नंबर ते डिपेंद हुंदी यह थे लिख्या है ना length of this is 4.5 मतलब की है अपने कोल की मैं आपना मतलब किन देता है सिर्फ नंबर तो है चेड़ी फीजिकल क्वांटी सिर्फ किन दे डिपेंद कर दिये नंबर थे for example मैं आद देवा एस आदमी दिया नी हाइट है तो जोड़ी एन्नी अक्षर हो गया या एन्ना हो गया हो की वज़ेग नेक्स चांदी है वेक्टर क्वांटी की हुंदी है वेक्टर क्वांटी देख एक्जांपल है ते लिखी इस्प्लेस्मेंट दिस्प्लेस्मेंट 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 यह अपा मैगनी यूड के ने यह इन नाल दे नल जिए आपा उन दे रर्ट लगा दिए आपा रीक्शन लगा दिए तो ओ की हो यह दी हो बंजल नी वेक्टर कॉंटिटी ठीक है जी एक्जामप पर डिस्प्लेस्मेंट विलोस्टी फोर्स मोमेंटम एक्सलेशन एक्जामप वहाँ constant quantities दिया ची एक्टेंज़ लिष की हुनदा है चो क्आ की स्टाइट धर ले मतलब कि यह सिरफ एकलंप सबते इक बच्चा निकिसाल नाइन एक दर कानिट है इक करते अडरी एकशी तो बसक रोखे गार फिर रहे हैं ₹ नहीं सब्च्राइब को चितग यायन आंक्चिया रास्ता है एक आपना यह को आ डिस् टेंस प्लूल डिस्टर लो बनेगा वने मबल स्टॉब 2019 आवाला प्लस आवाला चैनल बड़ किस्टीज मेट्र फिर ठीप्न्म युदार की नीए है डिसप्मेंट एकच्षा इसमेंट मतलब की चोटा तो लगांगे एक्जाम देए ठीक है और फिर आप फिर अपनी आदत हों दिये आपने पूरी लाइफ देए अपने तो निकरस्ता अपना देए ठीक है जी तो एक चीज हो रहे तो सी याद करनी हो गया इट इस दिस्टेंस बटूमीन इनिशियल एंड एंडिंग जित्तों आ इनिशियल बोल दे तो स्टार्टिंग पॉइंट जित्तों आपकी किता स्टार्ट आपना जित्तें एंड होया तो दे वेच गया अंतर होएगा नों की कहांगे डिस्पेस्मेंट ठीक है जी नेक्स चीज है और देखो ए डिपेंड हूं दिये की ओ ऐस वाल नों आ रहे है क कि द्रम आ रहे है ठीक है एस कर गे कि इस वेक्टर कॉंटी विकोज इत आल चो डेपेंड से पॉन दा मैंगनी कुड ऑफ दा अब्जेक्ट एस वैल एस दा रेक्शन ऑफ दा अब्जेक्ट अब्जेक्ट उन्हें यह एक्जाम्पल एक रिहोर मैं लिख दिती है कि जेदे मैं उन्हें क्या सी जोतों मैं अंदर डिस्टेंस निकाल लांगे ए तो भी गया वी तो सी गया सी तो डी फिर ए वापिस आ गया अंदर डिस्टेंस वह फिन और होगा 16 मीटर होगा बट अधि डिस्प्रेश्मेंट किनी होगी 0 होगी क्यों देखो एक ही एंदा इनिशियल आपने में और यह मतलग जित्तो स्टार्ड कितो वापीस आगे एक करके एंद एंद की आएगा इस पर नहीं होजेगी जिरो जएकी तो यह बहुत इंपॉर्ण एंड जित्तो स्टार्ड किता जित्ते स्टें एंड होना है ज्यो इस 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 इफ दा इनिश्य एंडिंग इस इंडिंग इस सेम दैन इस बेसेमेंट इस जीरो सिंपल जीजिए पर एक जाम्पल वेक देया है मैं ए तु करना स्टार्ट ए मल्वा प्रह फॉर अबहर आगा है ठीक है ए अपना आफ दा आगा है शैर याट इस एफ जड़ के आए यह ए एक्जाम्पल है जे आप आई वे ते आई बिल्कुल ता ओकी कर सकतों निकारस्त अपने को अनुआ आपकांगे डिस्प्लेस्मेंट जे मैं रुद्रों के आनना एट होगया सी फेर गया डिया एक्री हो रहत तिप आया ता एंदम अलब की एक आपना एक्ट्व को छोड़ हो रहा है अपने को लग है एक बच्चा है जो ए तो गया भी फेर गया कित तक गया अप्टू सी तक ओ आया ए तो बी फिर गया बी तो सी तक तो एंद रस्ता किनना सी आपने को अगया एक हगया आवला देख गया वला तो देखो आएंगल 90 डिग्री था है आपके करना है मतलब आपकी करनी डिस्प्लेश्मेंड करनी हो कि इंद छोटे तो छोटा रस्ता सो ए तो लैकी हैं देवेच निकरस्ता भी बनेगा तैंद आंसर मैं लेकता हाओ लैटसी वाई यूजिंग एक अपने अंकल जी आएसी मैं ताम मेटिशन सी जड़े का जी ओनने की कैस पर बेस आज टी उन्दी यूजिए नियुके ने पर पैंटी कुल ता अंदा की करने स्क्वेर सिक्टीन बन गया एंदा स्क्वेर किता है नो एंदा जो एड़किता किना हों पच्ची यह होंता अंडरूड किना होंदा है एसी इस इकल टू आंसर आगया फाइव मीटर ओक कि नेक्स्ट एचीज सब तो ज्यादा इंपोर्टेंट है देखो जदो भी आपा सर्कले मुव नेया मालो एक बच्चे ने ए तो सार्ट किता ए तो गया भी भी तो फेरा आया ए दुके वापस और एंदे विच एंदा एक पूरा कंप्लीट होगी एक पूरा राउंड कंप पूरा कंप्लीट हो गई तो अन्दे विच जे आपना डिस्टेंस हो किनना आएगा 2 पाई आर विच इस इकल्च तू सर्कंफ्रेंस ओफ सर्कल आस करके अंदा आंसर किनना 2 पाई आर होंगा है ठीक है जी बट ए ते स्टार्ट किता ए ते आकी रोक गया एंदे मतलब इनि आपने हो लागे है जे हो हाफ रावन लावे ए जेड़ा अग्ये निक्कार्टे से इस डिस्टेंस 2 पाई आर है अग्दा हो जेगा किनना बजेगा पाई यार बट वट विल बीड डिस्प्रेस्मेंट ये तो स्टार्ट किता कॉंचे ता कॉंचे अप टू दा बी पॉइं आप मेंटर उव्फ दा सर्कल जी गाइच एच इंपोरण सी यान्दे वीचे नेक्स अन्फ आ अंदे अग्ये तो स्पीर दा शित्द एह मतलब ए डिस्टेंस पर यूनीट टाइम मतलब है डिस्टेंस पर यूनीट टाइम किन्ना रास्टा अगेवादे यों दे लाहि किन्ना आपनु आम लग्या उसनुए अपा केन्या आपने बाते हैं अकुछ भी नहीं फीजिकल क्वांटी आएगी पहरे तुसी याद करना है यह होता की है फिर तुसी याद करना है एस आई यूनिट्स फिर एक चीज हो नहीं पूरा याद की निये की ये कि फगी यह आइधर इटीजर स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी एक यह स्केलर एस फॉर स्पीड एस फॉर स्केलर नेक्स्ट आपने छोटा ये नुमेरिकल लेके आने हैं जे कोई विक्कल है उन्दा जेड़ा अपना डिस्टेंस वो पांसो मीटर है जेड़ा अपना उन्दा स्पीड की होंदी डिस्टेंस पर उनिट टाइम टांसर आगया 500 बाइवन जिरो दैट इस 50 मिटर पर सेकेंड अन्दी स्पीड आगी जासी एडना सिम्बल वैसे आदक जामिच नहीं आन्दा बट इस्तमाल हुंदा है ठीकें जी नेक्स चाहिए आवरेज इए आवरेज दा मतलब की हुंदा है आवरेज स्पीड गा की मतलब है आप अन्वांदी आवरेज आप आवी निकाल देया उपर ओवर ओल अपने चीवी ओवर ओल सो इट इस इको इस टू गार रेशो ओफ टोटल डिस्टेंस अपॉन टॉटल टाइम पेकर लिए सिम्पल चीज है एस वन प्लस एस एस टू अपॉन सब्सक्राइब कोई मुश्किल नहीं लगूगा देखो किया यूवक 60 मिटर इन इस सेकिंड अफर द यू रन 140 मिटर इन इस सेकिंड तो फाइंद आवरेश पीड तो वाट विल बीड आवरेश पीड की होईगी पहले अपने को है की कुछ पहले जदो भी निमेरिकल निका सब्सक्राइब किनने थर्टी नेक्स्ट इस सेवेंटी सेकिंड ता अपनु पता है एवरेज स्पीड दा फॉर्मूला लेकर इता टॉटल डिस्टैंस अपन टॉटल ताइम प्लस स्टू अना आगया नेक्स अना देशन किता तो हंडर आगया अवरेज दो अपलाई किता अना देशन किनन आगया 200 गए 100 याट इस 2 मिटर पर सेकिनें एवरेज स्पीड आगया सिम्पल ऑगया ग्स्टी कि हुंद रहन है क्ठीड इंप्ररंट एवड्मॉस्टी इस रेष्यो और इस्पेस्मेंट पर युनीट थाइम वीलोस्टी इस second thing is, एनो पर मेटर करने है, एनो पर करने है, second है जान दे फिर मेटर पर सेकिन की होंगे, SI units होंगे, ठीक है अंतर की होया, तो देखो शिर्फ एक की अंतर है, speed ते, velocity ते वेच्छ, speed ते वेच्छ, speed ते शिर्फ की होंदे, number ते कर दी, depend, that depends upon only distance ते, but तीदी velocity, it depends upon displacement, which is a vector quantity, तो यह भी की होईगी, vector quantity होईगी, next is average velocity की होंदी है, तो ओदधा ही जी में आप होंदा लिख्या सी, total distance upon total time, एन दा लिखांगे, total displacement upon total time, और एक चीच हो रहा है, माल ली, initial आपने को, speed सी, u ते, end बली, speed सी, v, ठीक है, तो एन ना दी की करांगे, average मदला, upon tool हो लिख दे है, एन एक छोटा यह, numerical है, if Ananya was able to, travel 6 km in north in 2 hours, final velocity is a simple, उपर की है, distance, 6 km in north upon 2, answer आगया, आपने को, simple जा, next, acceleration, most important चीच, सिर्फ तुजिया, end दे आना है, rate of change of velocity is known as acceleration, सिर्फ एनना को, एक चीच आप उठानी है, velocity is किनना, अंतर आंदो, आपा कैनने है, acceleration, simple example है, जदो, आपा आधे, विकल दी, speed increase, खरते है, आपा की कैनने, आप दी, लात की में दे रखो, accelerator ते, उससी का, आई हो चीज, आधा मदला, एक्सल की है, acceleration होगी, speed increase होगी, जदो, सिर्फ आपा की कहनने है, रुख दी पई है, जदो, speed की decrease होगी, de-acceleration, टीक है, so acceleration की होगी है, rate of change in velocity, that is, v minus u by t, where v is the, जड़ी होनना अपने कोल है, जड़ी आपने initial speed ही, अग्ये वाली speed होगी, होनने वाली, speed होगी होगी, आपने एक्सल की होगी, इनग्री अंतर है, कौ is a vector quantity because it depends upon velocity and it is a vector quantity so acceleration is also a vector quantity the last reason is important key what are the SI units of acceleration तो देखो उपर की पे वेलोस्टी बदला मिटर पर सब्सक्राइब सक्टर सक्टर अच्छे को रहा आगया एक्तर हो ऐसा आगया था की वनगे में अच्छे को एंदे प्लीज मैंने मैसीज वट्साइब याज चुक है आरिश जी निदे अगो रिप्लाइब हो चुक है वैरी मुच थैंक्यू जी आरिश जी देखो अवाज बगएर बिल्कुल अड़ी बाल है सब कुछ जी दिखता दाविदे नाल दिना आप दिया जी तैंदा देखो सिंपल जी अप्ल सिच है इफड़ा व्लसी विखल सी अगे असी हो गई अगे किननी सी 100W सी इन 8 से किंटा दे किसी अबज़ेट दी वेलोस्टी किन्ही होगी असी होगी अगे 100W सी तो उन तो किन्ना अंतर आया पहुच जी निकालनी है जो किन्ना अंतर होएगा V लेक्र लेखले 80 जो होनने है अग्या किनी सी एक्सोव यू लेकली आ लेकली 8 सेकिंड है तो अपा एक्सलेशन की हुंद है वी मैंस यू बैटी तो अची मैंनस एक्सोव बट आठ दाट इस माइनस दा आगया अंसर माइनस 5 मीटर पर सेकिंड स्क्वेर ओन बच्ची सोच चन कि सर नग्टिव अग्टिव आप उन्हों रोक रहें स्वीड होएगी जैन्या अंतलग कि होया फिर नुग करने हान्या जी टार्डेशन पर चेए एक्शामे चाया है डैक्टिव एक्सलेशन इस आलसे अग्सलेशन इस आग्सलेशन ने चाहिए श्चान होएगी तो नोन आज रीटार्डेशन टीक है प्रेंट्स के जे वीडियो वदिया लगे ता लाइक पे नून लोका तक बात बात पुंचाओ जिनने वी अपने आसपास पोल मित्र में अपने अपने ता कि उन्ना नू यंदा लाव हो सके प्राण वाला है नेक्स्ट आंदा यूनिफोर्म मोशन की हुंदा है अब अब्जेक्टी सेट विडियो उनिफोर्म मोशन जे देखो इको रस्ता अपनावे कोई चीज जिमें स्पीड ओंदी की रवेगी इको ता उनू कांगे ओंदे चाई यूनिफोर्म मोशन देवेच्च ये उन्दी पेपर तुछे आंदा आस्ता भी लिखोंगे यू एम जुनिफोर्म मोशन ठीक है जी अगों एंदे जोवर भी अग्गे जाके आएगा कि ये हैं कि एक्सलेरेशन आएगी के की होईगी ये ओंदे तो आप अग्गे जाके आवांगे बट तुझी एक वार याद कार लो य कि अगले स्केंट जी ओन्मा रगगे बदे फिर अग्ले स्केंट वेची अग्गों फेर ओन्ना इंक्रीज किता है वाला जेड़ा इंक्रीजो कि और एको वैस इत्जी हो रहा है को कि फरका इंक्रीज होना मुलों कहते है यूनिपोर्मोशन तिरह यू और नौन उनिफा मो हो सकता है ठीक है जी बट जेरा उनिफोर्म मोशन है उन्द एक को यह रूल और मैंशा लाइन एक दा आएंगी बिल्कुल एज़िए स्ट्रेट लाइन आएगी नेक्स्ट इंपोर्टन है एक्वेस्टन ऑफ मोशन की हुंदिया ने है वह्त इक्वेसिन चाहिए उसकों ट् はफ एक्वेस्ट व स्क्वेसटेटी स्क्वेस्ट रख सकत съब एक्स घ्यक्स Phillips एक्वेस्ट एक्सटन geschाँ थे इसलोड़ आ दीप्लस फाफ़ाइटी स्क्वेयर नेक्स तर्वित कोला आपने एफोर एक्षलेरेशन इफोर टाइम कि एफोर डिस्टेंस बच्चे सारी ओटेगे लाइव नी आ रहे है कोई की गाद लाइव नहीं आ रहे जी प्लीज आओ लाइव मजा नहीं आना फिर एक लेक्षरी ओर मिलेगा फिर उस्ते बाद तनू लेक्चर नहीं मिनने ओंदे लए तो अनू पहले 1500 फीज लगेगी चलो एंदी एक ग्जांपल अप्पा तड़िसा में सिरफ एंदे नुमेरिकल रखांगा तुसी आप पे निकालके लाइए मैं एक दांस निक्वाऊंगा एक मुविंग कोई विक्कल है ठीक है उन्हों आप रोक दिता विदिन टू जिरो सेकंड बाइप्लाइंग ब्रेक् जीरो हो गया इफ आर आर बोले तो री डिटिव एक्सलिशन की नहीं है टू मीटर पर सेके ना उन्हें वर्ड एको मैं जो कहरें नो तुसी रामना किते दिखना लिख सकते हो आर्टा मतलँ नेग्टिव एक्सलिशन लेशन लेनी हो कि लेनी है नेगटिव लेनी माइनस ट टू अपका करना है वी जीरो है तो यह अपना जीड़ भी स्किंट लगे ने अपने इता बाइ यूजिंग दा फॉर्मला वी जीकल यू प्लस एटी अपने को लांसर बनेगा जीरो जीरो जीकल यू प्लस माइनस दा टू इंटु 20 दैट यू जीरो किन आगया 40 मिटर पर स बाकी देड़े अगले नुमेरिकल जी अउमक लई नहीं ठीक है दूसी अंद्यांसर निकालके लेके आने ने ठीक है जी नेक्स्ट है डिस्टेंस टाइम ग्राफ की हुंदा है तो स्टूडेंट्स जदो भी कोई अब्जेक्ट की रुक्या होवेगा तो उसनु आपस वेन की करांगे रिपर्जेंट निच्चे मेशा की लेना निच्चे मेशा रखांगे अपना आवदा बंदा टीनू पीनू मेशा निच्चे एकस इस इस ते रखना है या एकस इस र लाई निच्चे मेशा का रहा है राया लाई जा रूख या हो या याली परसेन प्रसेंट्रेशन है नेक्स्ट है जे कोई से दी स्पीड की हुंदी ये विनिफॉर्म तान अगे क्या हो फिर एक बिल्कूल लाई ओए ये किशल रेट होरे मतला पीड़ा स्पीड इंक्रीज पर कुछ इसे किता फिर कुछ और इक्रीज किता तक नोगाने नौन उनिफॉर्म स्पीड पर इंक्रीज हो रही आज दी चील लाइन उपर वाल वाल नोगा एक्सल रेटिंग है जे यह लाइन निक्षे नौ आएगे डी अक्सल रेटिंग यह नहीं इंपोर्टन नहीं है जदो ता मुझ लिख्यों वे की पेपर जी लिख्या आएगा या ता आ लिख्या आएगा ते ओप्शन आ होड़ेगा या आ होएगा ते ओप्शन वेचा आपनो एक्परेट निकालना होएगा ते जे ता यूनिफॉर्म दी अन्दी इनल देखो अक्षर की लिख्या है की फोर ताइम ताँ स्पीड की उन्दी ये डिस्टेंस पर उनिट ताइम एस करके अंदा असर आया यूनिफॉर्म स्पीड आया नेक्स जे ओ अदा दी है नी उपर या अदा दी लाइन होए उपर वाल दी या निचे वाल दी नुखांगे नॉनिफॉर्म स्पीड जे ओ आद बिल्कुल आ केंदा ः स्पीड रहाता हिण स्पीड केंने है ग्राव देखो ने आज इंपोर्टेंट जी आश्टी बोले तो डिस्टेंस टाइम ग्राव देखो सिंपल जी एक कीज है तानुए तरी होर्शों हरन लग गया साफ-साफ सब्सक्राव देखो जी मैं आंदे दे अंदर अव दा मतलब किंने एंगल तरहिए बहुतना है तक किनने एंगल निकाल नस थे देखो आ की वहेगा आ मेरा पर्पेंड लोर रामेरा हंदा बी फॉर बेस हैं और जेड्य स्लोप अब लुगर इकल हंदी एइस लौप इस इकाल तो P by P perpendicular upon based the perpendicular किननर मेरा वह अपना एक कोल है भेस मेरा किनना है टी तेस्ट कोंटी की होदा है एसपांटी इस स्पीड तेस्ट करके अंसर किया है श्क्रीड आया नेक्स्ट आपने को लांदे स्पीड टाइम ग्राव देखो एज इस ground ऍस टांसुर आएंगे श्ठीड अब्स वक्टभाएगा था अग्रेश्द आधाaking कितले अंद एंदए तक श्राटिया फोट अग्रेश्ट। टीए अगे भी अनी सी स्पीड हो, नुब भी END ृतो रिटेगे इए एक्स रेती रेती रेतिंग भी देवेच रखाया हुई एकटा एके इस इस तीगाफ होएं चाहे बीटी गाफ होओ एंसर किम अन्टा है या अपने डिस्प्लेस्मेंट भी बोल लांगे जिये ति अपने लोस्टी दा हुदे ना ठीक है जी नेक्स्ट आपने वोल आंदा है एंड अंडर जडी हलोप आएगी हो किन देकल होएगी उनने एक्सलेशन देकल होएगी तहां देखो फर्स जग है अपने कोल वट इस इनिशियल स्पीड यह है कि अपने कोल स्पीड ते इटी इस टाइप ओफ वी टी ग्राफ स्पीड टाइम ग्राफ ऑंडी इनिशियल स्पीड देखा कि लिखी यह ज़्किन है पता लागरी होएगी 1 0 तहांदर आँसर आगे है 1 0 नाल देखो लिख्या इस पीड किन देच ने किलोमिटर पर आवर देच तहां आल से किलमिटर परावर लगा देना है सेकंड चीज की है वट इस-दा मैक्सिमम किनी होई यह अन्धी अलिक यह नहीं अन्तर आनना आ वाला जबाला आपला इससेच कोछ यह अंतन नहीं आया ना ता एक्सलेशन और नहीं कुछ और हो यह ऐस करके एक्षिक इन नहीं बनेगी जीरो एक्सलेशन next which part of these shows on the speed to decrease हो दिए दिए नक्टि एक्सलेशन दिए नाज इस ओन आज रिटार इशन से बनेगा सीडी वाला पार्ट की शुक्त करता है बैं ड्यक्ति एक्सलेशन पॉस्पीड डिक्रीज हो रही है लास्ट पार्ट फाइंड दा डिस्टेंस बट्वीन अथ्टो लाके यहत्य दे वेची वेच दकी करना है दिस्टेंस करना है ठीक है यह मैं तरह हुआ है याद कि आसी एरिया निकाल दो कि यह अन्डर एस्टी ग्राफ यह अरे अडर वी टी कि इंदे इक लोटा है इस इक को नहीं है तो इस तुसी निकाल सेगा या ही एक रेट्स इंधर उने 8-10-10-5, 5-10-5 ऐपना अशर बंजेगा दैट इस 35 x 5, 175 एंसर ऐगया 175 km प्रों बेटिश्यागा नेक्स लास्ट पिक है युनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जेखो सिंपल जाए अगर कोई पार्टिकल की है थरकल जेखो मुवव ओएगा विद युनिफॉर्म स्पीड तो नुकांगे युनिफॉर्म सर्कुलर मोशन जेव आपा वर्ड आवला हटा दिये तसीम आवर्ड ना लगया हो तसीम्पल हो की हो रहा है सिरफ किसे सर्कल दे वेच्च मूव हो रहा है बट जेव ओंधी स्पीड की सेम अनुकांगे युनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है ठीक है जीव और एक चीज़े इंपोर्टेंट है ज स्पीर की सब्सक्राइब करके, घरल मोशन हैं जरन अनुकांगे शर्मियंका सकताईब करेएंटों की। but it has same speed so it is known as uniform circular motion which is the same as the speed just the speed is the same, the other things are not the same for example, look at the artificial it is look at the first one, the first one is the first one the first one is the first one in which we have our satellites around the earth for example, motion of electrons around the nucleus these also shows uniform circular motion motion, it is known as mill it is known as mill but because the wind mills this is the second one is uniform circular motion next is example and the second one is in which we have all our so we have to end with respect to and they need to do uniform circular motion नेक्स टीजा लास्ट अपना की अंदे वेच आपा विलोस्टी के सवे ना निकाल सकते हां ता देखो जे मालो आर उंदा की ये सर्कल दा रेडियस है ता सिंपल एंदा जेडा सर्कॉंफरेंस तू पाई आर विच इपल स्टेंस तो एंदा आसर रहेगा 2 पाई र वाई टी अन दी वेलोस्टी है 2 पाई आर वाई टी अगर कोई एक मुंदा की करते है इत मूज इन स्कुलर ओर बिड इन विद आर दी वेलु किन ये साथ सेंटीमेटर ते उन देशते हैं न किनना की एक्जाम दी जनाल ठीकता आंसर आ गया 4 मेटर पर सेकेंड सो स्टूरेंट्स एस ही अपना आज दा पहला लेक्चर अपने कोल जिनने भी ओनलाइन आए बच्चे सब दा बहुत बहुत शुक्रिया कि जे तानू लेक्चर वद या लगया होवे तैनू लाइक करना शेयर करना ना पुलना ते यह अपना फर्स लेक्चर हो चुक है सैकिंड अपने एक और लेक्चर आएगा इस तो बात वाट अदा तनू ओंदा अवेलेबल होजेगा बट अप्रोक्सीमेट नू होजे तो आदा लेक्चर होएगा तो थैंक यू सो मच्टू देंट्स